Welcome back, welcome back after the break. Break के बाद आप सबका स्वागत है। तो भाई साहब हमने एक टॉपिक पढ़ा था अभी inherent limitations of auditing, break पे जाने से जस्ट पहले। हाँ सर पढ़ा था। अब ये जो इनहेरेंट लिमिटेशंस थी इसमें आप, आखिरी में हमने चार बातों की डिस्कशन की थी कि यहाँ पे ना मटेरियल मिसस्टेटमेंट पकड़ना बड़ा टफ काम है। सर ये चार बातें क्या थी? पहला फ्रॉड। फ्रॉड किसके साथ? Related party. अब रिलेटेड पार्टी मैनेजमेंट हमसे छुपा रही है, हमको कैसे पता चलेगा? वेरी लाइकली बहुत चांसेस है कि वो हमसे रह जा, रह जा सकती है बात, right sir. And non compliance with laws and regulation, ये भी हमको नहीं पता चल पाएंगी बातें बिकॉज हम सारे लॉज की कंप्लायंस तो चेक कर ही नहीं सकते। एंड उसके बाद नॉन कंप्लायंस में इतनी भारी पेनल्टी लगेगी कि गोइंग कंसर्न भी खतरे में आ जाएगा। तो एक ऑडिटर करे तो करे क्या, बोले तो बोले क्या, वाह ऑडिट वाह। तो ये कहते हैं एज अ ऑडिटर आपके पास एक हथियार है, आपके पास एक हथियार है और वो हथियार है सावधान रहें, सतर्क रहें। क्या बात कर रहे हो सर? यानी एज अ ऑडिटर भाई तुमको चौकन्ना रहना है। कभी भी कहीं से फ्रॉड की खुशबू आ सकती है, कहीं भी किसी डॉक्यूमेंट को पढ़ते हुए तुमको रिलेटेड पार्टी का पता चल सकता है। कोई एक्सटर्नल लीगल काउंसिल से बात करते वक्त, जो एंटिटी के लॉयर्स हैं उनसे बात करते वक्त हो सकता है तुमको पता चले कंपनी का कोई केस चल रहा है, कंपनी के ऊपर कोई पेनल्टी लगी है non compliance with laws and regulation की, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। So as a auditor it is very important for you to stay alert, and उसी अलर्टनेस को एक नाम देते हैं, that is called professional scepticism. That is called professional scepticism कि आपने एकदम अलर्ट रहना है, आपने एकदम चौकन्ना रहना है। बचपन में आपने कई बार एकता कपूर के सीरियल देखे होंगे, being a Indian household चलता ही था, ठीक है, मेरे घर में तो बहुत चलते थे, तो मैं तो काफी कुछ सीखा है उनसे। तो अगर एक ऑडिटर को प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म सीखना है ना, that professional scepticism is taught by the Ekta Kapoor के सीरियल। वहां पे एक बीवी होती है जो शकी बीवी होती है, एक हस्बैंड होता है जो रात को घर को लेट आता है। क्या आपको वो कहानी पता है? मैं आ जाऊं आपको एक बढ़िया वाली कहानी बताता हूँ, बड़ा मजा आएगा, बस दो मिनट वो बात सुनना। You will understand the everything, each and everything about professional scepticism. तो ये कहानी है कुमकुम की। कुमकुम लड़की है, औरत है, वाइफ है, ठीक है, और हस्बैंड है जिसका नाम है, हस्बैंड का नाम क्या लें, अनुराग है। So there is a Kumkum, there is a Anurag. अब ये जो अनुराग है ये रात को लेट आता है घर पे, ठीक है। अब पूरी फील समझना, देर रात हो रही है, कुमकुम चल रही है, toy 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 toy, वो ऐसा होता है ना, वो चलते जाते हैं एकदम ऐसे दांत पीस के, और उसके बाद मतलब एकदम टेंशन में चल रही कि मेरे पति कहाँ रह गए, कब आएंगे, ओहो हो, वैसी फील के साथ कुमकुम चल रही है। अब रात घनी रात है, बादल गरज रहे हैं, इवन बिल्ली के चिल्लाने की आवाजें आ रही हैं, आवाजें आ रही हैं, म्याऊं, उधर से डॉग्स की चिल्लाने की आवाजें आ रही हैं, आऊ आऊ, तो पूरा वो घंघोर माहौल बना हुआ है। तभी घंटी बजती है, टिंग टोंग, एंड बंदा आ जाता है। अब बंदे के साथ क्या है ना, अब बंद, वो तो काफी देर से वेट कर रही थी, अब वो गुस्से में भी है कि क्यों इतनी लेट आए। तो बंदा कहता है यार मैं कहीं ना फंस गया था, दोस्तों के साथ था, नाउ आई एम बैक। तो वो पानी लेने जा ही रहा, जा ही रही होती है, तभी उसको दिखता है कि ये जो बंदे ने व्हाइट शर्ट पहनी है ना, यहाँ पे लाल लाल कोई दाग है। वो पानी का ग्लास वहीं छोड़ती है, फेंकती है, जो भी उसका करती है, और वो बंदे से सवाल पूछती है लाल दाग किस चीज का है। ठीक है, कुछ नहीं, आओ देखा ना ताओ, ये लाल दाग किस चीज का है। बंदे की बैंड बज गई है। वो कह रहा है इसको कैसे बताऊं ये किस चीज का दाग है। तो वो कहता है कि काफी लेट हो गए थे, भूख लग रही थी, तो मैकडोनल्ड गए। अब जब मैकडोनल्ड गए तो वहां पे सैशे मिला, जैसे ही सैशे खोला उसमें से केचप आके थोड़ी सी यहां लग गई, तो लाल दाग आ गया, तो उस वजह से हो गया ये, मैं अब इसमें क्या ही बोलूं। तो कहती अच्छा इस चीज की वजह से है। तो बंदा किसी तरह से जान छुड़ा के अपना नहाने के लिए जाता है। अब जब नहाने जाएगा तो शर्ट उतार के जाएगा, तो जैसे ही वो शर्ट उतार के गया, क्या वाइफ उस चीज पे बिलीव करेगी? द आंसर इज नो। उसने शर्ट उठाई और शर्ट को सूंघा, ये तो खुशबू सॉस की नहीं है, ये किस चीज की खुशबू है? दैट इज द सस्पेंस. ठीक है, वो किस चीज की खुशबू थी मुझे भी नहीं पता, बट ये पूरी प्रक्रिया is nothing but professional scepticism. तुमको विश्वास नहीं होगा, मैं जानता हूं, देखो बुक में यही लिखा है, बुक में यही लिखा है, बुक में यही लिखा है, बुक में यही लिखा है। It is an attitude. Sir attitude क्या? वाइफ अलर्ट थी, वो जब अलर्ट थी तभी उसको शर्ट पे दाग दिखा। Alert to the condition that may indicate possible misstatement due to error और फ्रॉड। जब अलर्ट थी उसने हस्बैंड से सवाल पूछा ये दाग किस चीज का है। That is your questioning mind. जब हस्बैंड गया तो शर्ट के साथ क्या किया? Critical assessment of audit evidence. So I hope professional scepticism की पूरी डेफिनेशन आपके माइंड में बैठ गई। It is a questioning mind जिसमें आपने अलर्ट रहना to the circumstances indicating error और फ्रॉड, क्वेश्चनिंग माइंड रखना है and critical assessment of audit evidence. जल्दी से बताओ क्या पूरी की पूरी डेफिनेशन क्लियर है आप सबको? Is the complete definition of professional scepticism clear? अब मुझे पूरा विश्वास है तुम कभी नहीं भूलोगे, because you know the flow of events, so you will never forget it. Gotcha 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 gotcha, बताइए क्लियर?
चले भाई चलें चलें, कुमकुम और अनुराग को सर कभी नहीं बोलेंगे, शाबाश। अब आ जाओ मेरे साथ। सर हमें प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म में किन चीजों को लेके अलर्ट रहने की जरूरत है? Just go with the flow. आपको अलर्ट तब रहना है जब एक एविडेंस दूसरे से कॉन्ट्राडिक्टिंग है। सर इसका क्या मतलब है? फॉर एग्जाम्पल, मैं बैंक बैलेंस चेक कर रहा था कंपनी का, ठीक है, बैंक बैलेंस आता है बैलेंस शीट में। अब ये जो बैंक बैलेंस है ये दो चीजों से मैंने चेक किया, एक तो एंटिटी ने मुझे बैंक स्टेटमेंट दी, दूसरी मैंने बैंक से कंफर्मेशन ली एस ए 505 के अंदर में। अब अगर ये स्टेटमेंट और कंफर्मेशन कॉन्ट्राडिक्ट करेंगी, एक दूसरे से मैच नहीं करेंगी, तो क्या ये दिक्कत की बात है? हाँ। क्या मुझे अलर्ट हो जाना चाहिए? हाँ। क्यों सर? क्योंकि हो सकता है एंटिटी ने बैंक स्टेटमेंट में झोल किया हो, हो सकता है एंटिटी ने बैंक स्टेटमेंट में झोल किया हो। So when one evidence is contradicting the other, you have to be alert. अब अगर एक एविडेंस दूसरे से कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, क्या आपको यह नहीं लग रहा कि स्टेटमेंट अनरिलायबल है? This statement is unreliable. हाँ सर, पूरी फील आ रही है, this statement is unreliable. So the second point which relates to the first point only, information that brings into question the reliability of the documents and responses to the inquiries to be used as audit evidence. अब जब आपको क्वेश्चन हो रहा है किस चीज को लेके, डॉक्यूमेंट्स की रिलायबिलिटी पे, दिल पे हाथ रख के बताना किसकी खुशबू आ रही है, दिल पे हाथ रख के बताना किसकी खुशबू आ रही है। सर हमको खुशबू आ रही है फ्रॉड की, हमको फ्रॉड की जोर से खुशबू आ रही है। तो अगला पॉइंट भी यही है, conditions that indicate possible fraud. अब अगर फ्रॉड की खुशबू आ रही है, यानी यहां पे रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट ज्यादा होंगी, गलतियों के चांसेस ज्यादा होंगे, तो आप एज अ ऑडिटर एक बात बताओ, आपका काम बढ़ जाएगा या कम हो जाएगा? सर हमारा काम बढ़ जाएगा, यानी need for audit procedures in addition to those which are required by SAs. क्या कमाल बात है। पहले एक बात बताओ, अलर्ट कब रहेंगे? जब बैंक कंफर्मेशन और बैंक स्टेटमेंट मैच नहीं करेंगे। One document is contradicting other, जब दो डॉक्यूमेंट कॉन्ट्राडिक्टिंग है यानी बैंक स्टेटमेंट अनरिलायबल है, bringing into question the reliability of documents. Got the point? Yes sir. किसकी खुशबू आई? फ्रॉड की। तो इस चक्कर में आपका काम बढ़ जाएगा, एडिशनल प्रोसीजर्स करने पड़ेंगे। क्लियर है चारों पॉइंट्स? जल्दी से बताओ, are these four points clear? Yes sir. हमको ये चारों बातें समझ आ गई। अब नेक्स्ट पार्ट ये है, इतनी मेहनत करके क्या मिलेगा? ये जो आप एडिशनल प्रोसीजर्स कर रहे हो इससे आपको क्या मिलेगा?
ये आपकी रिस्क रिड्यूस कर देगा। It will reduce the risk of heart attack. Sir क्या बात कर रहे हो? ये आपके हार्ट अटैक की, एज अ ऑडिटर आपको हार्ट अटैक आता ना अगर आप गलत ओपिनियन देते, इसकी जो रिस्क है इस रिस्क को रिड्यूस कर देगा। सर ये क्या रिस्क है, ध्यान से समझा रहा हूं, समझना। सबसे पहले ओवरलुकिंग अनयूजुअल सर्कमस्टेंसेस। एग्जाम्पल के तौर पे अगर एंटिटी ने अपना एक वेयरहाउस रेंट पे दे रखा है जहां पे वो जीरो रेंट चार्ज कर रही है, ठीक है, अपना वेयरहाउस रेंट पे दे रखा है जहां पे वो जीरो रेंट चार्ज कर रही है, तो एक बात बताओ, ये जो पार्टी है ये कौन सी होगी, रिलेटेड पार्टी या अनरिलेटेड पार्टी? सर ये तो पक्का पक्का रिलेटेड पार्टी होगी। तो क्या मैंने तुमको बताया रिलेटेड पार्टी है? नहीं सर। क्या तुमको सपना आया कि ये रिलेटेड पार्टी है? नहीं सर। आप अलर्ट थे, आप अलर्ट थे जब आपको ये ट्रांजैक्शन के बारे में पता चला कि वेयरहाउस दिया है रेंट पे जिसमें जीरो रेंट है, तो आप खुद बोल पड़े कि सर ये तो रिलेटेड पार्टी होगी तभी इसको इस तरह से दिया जा रहा है। तो क्या ये अनयूजुअल सर्कमस्टेंस है? हाँ, कौन देता है भाई फ्री में? आजकल फ्री में क्या होता है? कुछ नहीं होता। सो ओवरलुकिंग अनयूजुअल सर्कमस्टेंस, इससे आप बच जाओगे। Very good. Over generalizing when drawing the conclusions from the audit observation. Example के तौर पे अगर मैं सिर्फ बैंक स्टेटमेंट लेता तो मैं उसी पे भरोसा कर लेता, बट जब मैंने बैंक स्टेटमेंट और कंफर्मेशन को दोनों को साथ रख के देखा तो मैंने वो जनरलाइज्ड काम नहीं किया कि भाई बैंक स्टेटमेंट ठीक है तो ये बैलेंस ठीक है, नहीं, मैंने एक्स्ट्रा एफर्ट किया, मैंने जनरलाइज नहीं किया। क्योंकि मैंने जनरलाइज नहीं किया तो मैं उस रिस्क से बच गया। And last point is using inappropriate assumptions in determining the aunty. Sir aunty का क्या मतलब है? Nature, timing and extent of audit procedures and evaluating the results thereof. Logically बताना, लॉजिकली बताना, अगर आपको फ्रॉड की खुशबू आ रही थी तो आपने क्या रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट को बढ़ा दिया? हाँ। अकॉर्डिंगली जब रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट बढ़ी, क्या अब आपकी टेस्टिंग बढ़ जाएगी? हाँ सर, हमारी टेस्टिंग बढ़ जाएगी। तो अगर आपको फ्रॉड की खुशबू नहीं आती तो आप टेस्टिंग गलत करते, इनएप्रोप्रिएट काम करते। तो जो आपकी इनएप्रोप्रिएटनेस थी उसको भी आपने बचा लिया, आपने उसकी रिस्क रिड्यूस कर दी, risk of using inappropriate assumptions in deciding the nature, timing and extent of procedures and evaluating the results thereof. Sir ये तीनों के तीनों पॉइंट्स में आपने कहा था हार्ट अटैक की रिस्क रिड्यूस हो गई, इसका क्या मतलब है? जब हार्ट अटैक आता है ना तो पता है एक ही आवाज निकलती है, सर उसका क्या नाम होता है? मैंने कहा उई।
कैसी आवाज निकलती है? बड़ी दबी आवाज निकलती है क्योंकि बैंड बजी होती है ना। उई, फिर से बोलो मेरे साथ, प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म से किसकी रिस्क रिड्यूस होती है? उई। सर उई का क्या मतलब है? O for overlooking unusual circumstances, यानी वो जो रिलेटेड पार्टी वाला मैंने आपको एग्जांपल दिया। Over generalizing when drawing the conclusion, सिर्फ बैंक, बैंक स्टेटमेंट में भरोसा नहीं करना, कंफर्मेशन भी देख लेना। And last point was inappropriate assumptions while deciding the auntie of procedures and evaluating the results thereof. Sir ऐसा करो, आप हमको ना दो मिनट दे दो, आप हमको दो मिनट दे दो, हम आपको पूरा का पूरा टॉपिक रिवाइज करके रिकॉल करके फटाफट चैट बॉक्स में लिखते हैं डन डना डन डन। तो time starts now, I am giving you two minutes, quickly go through this topic and type in the chat box done डना डन डन। देखते हैं कौन सा बच्चा फर्स्ट आता है। शुरू हो जाओ गुरु, शुरू हो जाओ। पहले एकता कपूर, फिर उसके बाद तुम्हारे सारे पॉइंट्स रिलेटेड हैं, then you reduce the risk of we. Professional scepticism done. चलो देखते हैं कौन फर्स्ट आता है। Last thirty seconds. Very good Piyush, बहुत बढ़िया दोस्त।
लास्ट टेन सेकेंड्स। शाबाश शाबाश शाबाश, धूम मचा दी सबने। मैं क्या टाऊ टाऊ और मैनू टाऊ टाऊ, डन डना डन डन, हो डन डना डन डन, हो, हो गया सर, हो गया, प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म हो गया, बहुत बढ़िया। अब इसी से रिलेटेड एक और नाम है टॉपिक का जिसका नाम है professional judgement. Sir professional judgement क्या होता है ये भी समझ लेते हैं। तो मैं ऑडिट में ना कई जगह ये वर्ड यूज करूंगा, पीजे। सर पीजे क्या होता है? पुअर जोक नहीं, पुअर जोक नहीं होता, प्रोफेशनल जजमेंट होता है। हर जगह ऑडिटर अपनी प्रोफेशनल जजमेंट लगाएगा, भले ही उसको मटीरियलिटी निकालनी है प्रोफेशनल जजमेंट, भले ही उसको डिसाइड करना है कितने सैंपल लेने हैं प्रोफेशनल जजमेंट, ये मिसस्टेटमेंट मटीरियल है कि नहीं प्रोफेशनल जजमेंट, <laughs> कौन सा ओपिनियन देना है प्रोफेशनल जजमेंट, विड्रॉ करना है, डिस्क्लेमर करना है प्रोफेशनल, अरे हर चीज में प्रोफेशनल जजमेंट है। तो अब ये प्रोफेशनल जजमेंट आती कैसे है, क्या करना है प्रोफेशनल जजमेंट के लिए, तो ध्यान से समझना। This is nothing but an application. Sir application किस चीज की, पूछो मेरे से, एप्लीकेशन किस चीज की, जो आपने ना नॉलेज इकट्ठी करी, किसमें, फाउंडेशन में, इंटरमीडिएट में, सीए फाइनल में, जितनी नॉलेज इकट्ठी करी है सारी नॉलेज को यूज करेंगे। दूसरी चीज, जो आपने आर्टिकलशिप करी उसको ट्रेनिंग बोल देते हैं। एंड तीसरी चीज, ये सब करते वक्त जो आपने एक्सपीरियंस गेन किया वर्किंग ऑन डिफरेंट क्लाइंट्स। तो तीन चीजें आपने ली हैं, knowledge, training, experience. Logical, yes sir. इन सबको जब आप अप्लाई करते हो in the decision making on auditing, in making the informed decisions. Sir informed decisions किस कंटेक्स्ट में? ड्यूरिंग ऑडिट। ये कहता है जब आप इसको यूज करते हो in making informed decisions about the course of action appropriate in the audit engagement, इसको कहते हैं, क्या कहते हैं, इसको कहते हैं प्रोफेशनल जजमेंट। अब ये जो नॉलेज है, ये सारी नॉलेज यूज करनी है या सिर्फ अकाउंटिंग और ऑडिटिंग वाली? ये कहता है सिर्फ अकाउंटिंग और ऑडिटिंग वाली। In the context provided by auditing, accounting and ethical standard. ये आपका पूरा का पूरा प्रोफेशनल जजमेंट की डेफिनेशन हो गई। अगेन मेरे साथ साथ बोलो, लॉजिकली चलेंगे फ्लो में। इट इज एन एप्लीकेशन किन चीजों की, जो आप नॉलेज गेन कर रहे हो, जो आपने ट्रेनिंग ली, आर्टिकलशिप की, एंड इस सब के बीच जो एक्सपीरियंस यूज किया। कौन सी वाली नॉलेज यूज करनी है? अकाउंटिंग, ऑडिटिंग और एथिक्स। एथिक्स में आपको प्रोफेशनल एथिक्स पढ़ाऊंगा जस्ट इसकी अगली क्लास से, वो आप यूज करोगे। सो अकाउंटिंग हो गया, ऑडिटिंग हो गया, एथिक्स हो गया, इन सबको जो आप यूज करते हो किस चीज के लिए? In making the decisions during the audit engagement. Is this part clear? Yes sir. अच्छा एक बात बताओ, ऑडिट एंगेजमेंट क्या होती है? क्या आपको वो पहिया याद है? सर कौन सा पहिया? समय का पहिया चलता है, वो वाले पहिए की बात नहीं कर रहा, ऑडिट का पहिया। सर ऑडिट का पहिया मतलब हम एंगेजमेंट एक्सेप्ट करते हैं, फिर ऑडिट प्रोसीजर्स परफॉर्म करते हैं, फिर एविडेंस मिलता है, मिलता है ना प्रोसीजर परफॉर्म करके तभी तो एविडेंस मिलेगा। हाँ, उस एविडेंस पे कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं, कंक्लूजन पे ओपिनियन बनाते हैं। पहिया क्लियर है? हाँ सर। तो उस पूरे पहिए में आपने प्रोफेशनल जजमेंट लगाते चलनी है। तो नेक्स्ट टॉपिक यही है, professional judgement is necessary in particular regarding the decisions about materiality, कि कौन सी अमाउंट मटेरियल है कौन सी नहीं, ये प्रोफेशनल जजमेंट है। Audit risk, based on the audit risk you decide the nature, timing and extent of audit procedure. Procedure करके इवेलुएट करना है कि एविडेंस जो मिला वो सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट है कि नहीं। उस एविडेंस पे आपने क्या ड्रॉ किया? कंक्लूजन ड्रॉ किया। Drawing of conclusion based on the evidence obtained, ये सारी चीज में आपका क्या लगता है? Professional judgement. सर एक पॉइंट और बता दो, तो मैंने कहा लास्ट पॉइंट तुमको याद नहीं रहेगा तो इतनी सी बात याद रखना, जहां मैनेजमेंट की जजमेंट वहां हमारी जजमेंट, यानी evaluation of management judgement in applying the entities applicable FRF. So these are the four five areas जहां पे आपकी प्रोफेशनल जजमेंट लगती है। तो सबसे पहले आप मटेरियलिटी निकालोगे और ऑडिट रिस्क देखोगे। रिस्क के बेसिस पे you decide the aunty, nature, timing and extent of audit procedure. Procedure करके क्या मिला? जल्दी से बोलो, प्रोसीजर करके क्या मिला? एविडेंस। सो इवेल्युएटिंग कि क्या आपको सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस मिला है या नहीं, उसके लिए भी प्रोफेशनल जजमेंट लगती है। एविडेंस से आपने क्या ड्रॉ किया? कंक्लूजन, उसमें भी प्रोफेशनल जजमेंट लगती है। एंड लास्ट पॉइंट, जहां मैनेजमेंट की जजमेंट वहां हमारी प्रोफेशनल जजमेंट। एक मिनट से ज्यादा नहीं दूंगा, जल्दी से सारे पॉइंट सभी के अभी रिकॉल करके बताओ, इसी से कॉन्फिडेंस आएगा। मैं आपको एक बात बताता हूं, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में आपका टीचर आपको सवाल देता है, आप उसको करते हो, उससे कॉन्फिडेंस आता है। एसएफएम में आपका टीचर आपको सवाल देता है, उसको करते हो, कॉन्फिडेंस आता है। यहां पे आपका टीचर आपको एक या दो मिनट देता है, जब आप उसको खुद रिकॉल करते हो ऑटोमेटिकली आपको कॉन्फिडेंस आता है। तो ये चीज आपको करते चलनी है, ठीक है। देखते हैं कौन सा बच्चा फर्स्ट आता है। Quickly get it done with it. बस ये जगह घेर रही है चीजें और कुछ नहीं है, एकदम आसान मामला है, आराम का मामला है। Very good, very good, very good. Last 30 seconds.
चले सर बढ़े आगे, डन डना डन डन। अब पानी के दो घूंट लगा लो, क्योंकि अगले दस मिनट मैं तुम्हारे लेने वाला हूं। अगले दस मिनट मैं तुम्हारे लेने वाला हूं, उसमें तुमको मैं मस्त वाला कॉन्सेप्ट अब पढ़ाने वाला हूं, that is your audit risk. ठीक है, आ जाओ मेरे साथ। नथिंग टू बी डन, तुम्हारा टाइम आ गया रिलैक्स करने वाला। मैंने तुम्हारे अभी करवाई ना मेहनत, अब तुम रिलैक्स करोगे, अब तुम बस मुझे सुनोगे, तुमको मजा आएगा, तुम सीखोगे और तुम्हारा टॉपिक खत्म हो जाएगा। As simple as it can get. Now is your party time, सुनते जाना, you will enjoy. There is an entity जिसका नाम है भागम भाग लिमिटेड। ठीक है सर, इस एंटिटी की जो नेचर है ना, नेचर ऑफ ऑपरेशंस, किसी को कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, बस सुनते जाओ, देखते जाओ। पॉपकॉर्न है तो पॉपकॉर्न लेके बैठ जाओ, ठीक है, बट तुम्हें, तुमको अटेंशन बनाए रखना है। नेचर ऑफ द ऑपरेशंस इस तरह से है कि जो भी ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाएगी, ठीक है, उसमें अगर इसने हंड्रेड आइटम्स डाले हैं, उन हंड्रेड में से चालीस आइटम में क्या होगी सर? चालीस आइटम में ना मटेरियल मिसस्टेटमेंट होगी। forty items will be materially misstated, यानी हंड्रेड में से चालीस आइटम में मटेरियल मिसस्टेटमेंट होगी। ये रिस्क किस वजह से है? इसके नेचर ऑफ ऑपरेशंस की वजह से, यानी जिस तरह की ये एंटिटी है उस वजह, उस वजह से ये ऐसा होना ही है। You can't do anything about it, this is fixed in nature. ठीक है, इसके लिए कुछ नहीं किया जा सकता। तो सर इस रिस्क को क्या नाम देते हैं? इस रिस्क को क्या नाम देते हैं? तो मैंने कहा इस रिस्क को हम नाम देते हैं inherent risk. Sir inherent risk का क्या मतलब है? This is inherent in the financial statement, यानी जो एंटिटी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उनका बनावट ही ऐसा है, इस एंटिटी की वो कह सकते हो स्ट्रक्चर ही ऐसा है कि चालीस मटेरियल मिसस्टेटमेंट तो होंगी ही अगर सौ आइटम है। मैंने कहा वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। अब जिंदगी में ना एक बात समझना, कुछ चीजें ऐसी होती है जो हालातों की वजह से होती है, बट उनको इंप्रूव करने के लिए ना आप हमेशा एक्शन ले सकते हो। तो अब जब इस एंटिटी को पता है कि भाई इसका अकाउंटेंट ऐसा है या इसके ऑपरेशंस ऐसे हैं कि 100 में से 40 मटेरियल मिसस्टेटमेंट होगी होगी, तो ये एंटिटी क्या करती है ना, इट विल ट्राई कि ये जो 40 मटेरियल मिसस्टेटमेंट है ना, ये इस चीज को टैकल कर सके, ये इसको कहीं ना कहीं कम कर सके। तो सर इसको कम करने के लिए कैसे क्या करेगा एंटिटी? इस पे एंटिटी एक्शन लेती है, इसके अराउंड एंटिटी प्रोसेसेस बनाती है। ओ, इन्हीं प्रोसेसेस को हम प्यार से क्या बोलते हैं? इंटरनल कंट्रोल्स। समझ गए सर? अब ये जो इंटरनल कंट्रोल्स हैं ये भी आप हर चीज के लिए तो नहीं बना सकते, क्योंकि अगर आपको किसी के लिए कोई प्रोसेस सेट करना है तो प्रोसेस, प्रोसेस तो वैसे ही थोड़ी हो जाता है, उसके लिए टेक्नोलॉजी लानी पड़ती है, लोग लाने पड़ते हैं, उनकी भी अपनी कॉस्ट होती है, प्लस जो लोग हैं वो भी दूध से धुले नहीं है। तो ये जो इंटरनल कंट्रोल्स हैं ये आपका काम सेट तो कर देंगे, बट कुछ ना कुछ दिक्कतें तो तब भी रह जाएंगी। तो मान लो जब आपने इंटरनल कंट्रोल्स लगाए तो जो 40 गलतियां थी, 40 मटेरियल मिसस्टेटमेंट्स थी, उनमें से आपने कितनी ठीक कर दी? उसमें आपने 30 ठीक कर दी। उसमें से आप मान लो आपने 30 ठीक कर दी, तो अभी कितनी रह गई सर? अभी सिर्फ 10 रह गई हैं। सर ये 10 क्यों रह गई हैं? मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। आप कितने ही प्रोसेसेस लगा दो, कितनी ही टेक्नोलॉजी ले आओ, कितने ही लोग ले आओ, कुछ ना कुछ कमी तो प्रोसेसेस में भी रहेगी। सर ऐसा क्यों? अरे सिंपल है ना यार, देखो पहली बात तो हर चीज के लिए कंट्रोल नहीं लगा सकते, उसका पैसा लगता है। So you have to maintain that balance between benefit and cost. समझ गए सर? प्लस जो लोग हैं वो भी दूध के धुले नहीं है। सपोज एग्जाम्पल के तौर पे मेरा इंटरनल कंट्रोल है कि मुझे ना अनऑथोराइज्ड परचेजेस को रोकने के लिए, अनऑथोराइज्ड परचेजेस मतलब गलत परचेजेस हो रही हैं, उनको रोकने के लिए जो भी परचेज होंगी ना वो सीनियर मैनेजर ऑथोराइज करेगा। बट अब एक बात बताओ, अगर सीनियर मैनेजर और सेलर ये दोनों मिल जाए विद द जूनियर, तो जूनियर, सीनियर मैनेजर और सेलर ये तीनों अगर मिल जाए तो क्या कंट्रोल की बैंड बजा देंगे? हाँ, कंट्रोल की बैंड बजा देंगे। तभी मैंने कहा कंट्रोल ने 30 तो चीजें ठीक करी दी हैं, बट अभी भी 10 दिक्कतें बाकी हैं। तो सारे बच्चे जल्दी से बताओ, जो इनहेरेंट रिस्क थी वो तो 40% थी, जो आपकी कंट्रोल रिस्क है वो कितनी है? सर कंट्रोल रिस्क है 40 में से 10 गलतियां अभी भी रह गई हैं, 10 मटेरियल मिसस्टेटमेंट अभी भी रह गई हैं। तो अगर मैं इसकी परसेंटेज निकालूं सो इट इज ओनली 25%, यानी 75% मामला ठीक हो चुका है, 75% मामला ठीक हो चुका है। अब ऑडिटर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, जब ऑडिटर आएगा, ये कौन है? ऑडिटर।
अब जब ऑडिटर आएगा तो इसके लिए what is the risk of material misstatement, यानी what are the percentage chances कि जो हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उनमें आज भी मटेरियल मिसस्टेटमेंट है। सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट में टोटल थे 100 आइटम, अब हमारे पास केवल 10 दिक्कतें बची हैं। So the risk of material misstatement will be 10%। मैंने कहा वेरी गुड, तुम तो बड़े समझदार हो गए हो कि 100 आइटम थे, उन 100 आइटम में क्योंकि हमने अब कंट्रोल्स वगैरह लगा लिए, अब केवल 10 मिसस्टेटमेंट, 10 मटेरियल मिसस्टेटमेंट रह गई हैं। इसको आप एक तरीके और से बोल सकते हो, और आप ये भी तो कह सकते हो कि सर पहले जो हमारी इनहेरेंट रिस्क थी दैट वाज 40%, यस सर, अब वो जो 40% है, अब वो जो 40% है उसमें केवल 25% दिक्कत बची है। वेरी गुड, उसमें केवल कंट्रोल रिस्क जो है वो अब सिर्फ 25% बची है, तो 40 का 25% करें तो कितना आ जाएगा सर? 40 का 25% करें तो भी 10% ही आ जाएगा। तो ऑडिटर को किससे फर्क पड़ता है? इनहेरेंट रिस्क से, कंट्रोल रिस्क, रिस्क से, या रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट से? सर ऑडिटर को सिर्फ रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट से फर्क पड़ता है, ये बात आपको समझनी है। क्या यहां तक सारी बातें क्लियर हैं? जल्दी से बताइए, क्या यहां तक की पूरी डिस्कशन क्लियर है? फिर मैं आपको नेक्स्ट स्टेज पे लेके जाऊंगा। <clears throat> पूरा इंटर का रिवीजन चल रहा है अभी बस, और कुछ भी मैंने नया नहीं पढ़ाया। जल्दी से बताओ यहां तक क्या सारी बातें क्लियर है? पीयूष ने तो 10% लिख भी दिया, वेरी गुड पीयूष, फटाफट बताइए, is everything till here clear? 40% था, 75% ठीक हो गया, अब उसका केवल 25% बचा। ऑलराइट, क्या बात है यार, कितने अच्छे बच्चे मिल गए हैं मुझे इस बार। सबसे लकी टीचर कौन? Shubham Keswani सर, और कौन? चलो सर, ऑलराइट, अब आ जाओ नेक्स्ट स्टेज पे। हमारा काम क्या था? ऑडिट रिस्क को देखना, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अपने ऑडिट प्रोसीजर्स डिजाइन करेंगे। मैंने आपको एक बात बोली थी कि हमको रीजनेबल अश्योरेंस चाहिए, we want to reduce the audit risk to acceptably low level. ये लाइन आपने सुनी भी, भी और आपको पता भी है कि हमको एक्सेप्टेबली लो लेवल तक इसको लेके जाना है। बट अब क्या करेंगे ना, अब हम अपने ऑडिट प्रोसीजर्स करेंगे, ठीक है सर। जब मैंने ऑडिट प्रोसीजर्स करे तो अभी मटेरियल मिसस्टेटमेंट कितनी है? 10 है, 10 मटेरियल मिसस्टेटमेंट है। जल्दी से बताओ, क्या ऑडिटर 10 की 10 पकड़ लेगा? नहीं सर।
बनी कुछ ना कुछ तो रह ही जाएगा, बनी कुछ ना कुछ तो रह ही जाएगा। कहां बोली थी मैंने ये लाइन? सर आपने ये लाइन तब बोली थी जब हम इनहेरेंट लिमिटेशंस ऑफ ऑडिटिंग पढ़ रहे थे। उसके बाद हमने दो पॉइंट्स में ऑडिटर की साइड ली थी, उसके बाद ऑडिटर को धमकाया था। दो पॉइंट्स में साइड क्या ली थी? Due to inherent limitations of auditing there is a unavoidable risk, there is a unavoidable risk कि even though audit is performed as per the standards on auditing, some material misstatement may re-, re-, remain. So after audit, if any material misstatement is found, subsequently if any material misstatement is found, that does not mean कि ऑडिट ऐसे इसके हिसाब से नहीं हुआ। So inherent limitations की वजह से कुछ ना कुछ मटेरियल मिसस्टेटमेंट इस बेचारे से भी छूट जाएगी। तो मान लो दस में से, दस में से दो मटेरियल मिसस्टेटमेंट इससे छूट गई, आठ इसने भी पकड़ ली, आठ इसने भी पकड़ ली, दो छूट गई। तो ये जो टू बाय टेन है सर, इसको क्या नाम दें? इसको हम नाम देते हैं डिटेक्शन रिस्क। इसको हम क्या नाम दें? इसका नाम हो जाता है detection risk. Sir detection risk का मतलब है when the auditor performs his procedures, what is the risk of not detecting the material misstatement? What is the risk of not detecting a material misstatement? क्या ये बात समझ आई? हाँ सर। तो सर ऑडिट रिस्क क्या है? ऑडिट रिस्क क्या है? मैंने कहा audit risk is, audit risk is very simple. आपके टोटल आइटम कितने थे? सौ। उन सौ में से कितनी मटेरियल मिसस्टेटमेंट रह गई? मैंने कहा दो। So the audit risk is only two percent. या मैं इसको एक और तरीके से बोलूं? हाँ सर बोलो। ऑडिटर के आने से पहले, ऑडिटर के आने से पहले क्या चांसेस थे कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में मटेरियल मिसस्टेटमेंट हो? सर ऑडिटर के जस्ट आने से पहले दस परसेंट चांस थे। मैंने कहा वेरी गुड। उस दस परसेंट में से ऑडिटर कितना डिटेक्ट नहीं कर पाया? उस दस परसेंट में से ऑडिटर कितना डिटेक्ट नहीं कर पाया? बीस परसेंट। एट्टी परसेंट तो उसने डिटेक्ट कर ली, बीस परसेंट वो डिटेक्ट नहीं कर पाया। तो मैंने कहा दस परसेंट में से बीस परसेंट वो डिटेक्ट नहीं कर पाया, तो क्या ये भी दो परसेंट होता है? हाँ सर ये भी दो परसेंट होता है। समझ गए? So that's why we also say it is nothing but there was some risk of material misstatement, और उसमें से ऑडिटर कितना डिटेक्ट नहीं कर पाया। क्लैरिटी आई या नहीं आई जल्दी से बताओ। Is this point clear to all of you? I am sure आपने इंटर में भी पढ़ा होगा, but here I am ninety nine point nine nine percent sure ऐसा नहीं पढ़ा होगा। ठीक है, जल्दी से बताओ क्या पूरी की पूरी क्लैरिटी आ गई? इनहेरेंट रिस्क क्या होती है, कंट्रोल रिस्क क्या होती है, रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट क्या होती है, और ऑडिट रिस्क क्या होती है, डिटेक्शन रिस्क क्या होती है। क्या सारी की सारी रिस्क दिमाग में गई? जल्दी से बताओ, मजा आया या नहीं आया?
आज समझ आया, आज समझ आया सर, आज समझ आया। Very good very good very good very good, शाबाश। हम्म, लाजवाब। एक बार सर और रिवाइज करा दोगे ना तो एकदम मजा ही आ जाएगा। मैंने कहा तुम बोलो मैं जान दे दूं, तुम क्या बार बार रिवीजन बोलते हो। भागम भाग लिमिटेड, हम इंटर में ना भागम भाग ही तो कर रहे थे, भाग भाग के फाइनल में आ गए, तो मैंने कहा फाइनल में मैं तुमको संभाल लूंगा। यहां पे एंटिटी के नेचर ऑफ ऑपरेशंस इस तरह से है कि इनहेरेंट रिस्क विल बी 100 में से 40 मटेरियल मिसस्टेटमेंट रह जाएंगी, ठीक है। तो यहां पे आप सिंपल सी बात, सारी की सारी बात आप समझ लो, 40% इनहेरेंट रिस्क है। अब अगर कोई इनहेरेंट रिस्क है तो क्या हम हाथ पे हाथ रख के बैठे या कंट्रोल्स लगाएं? सर कंट्रोल्स लगाओ। जब हमने कंट्रोल्स लगाए तो 40 में से 30 मटेरियल मिसस्टेटमेंट ठीक कर दी, अभी भी कितनी रह गई? मैंने कहा 10 रह गई। तो कंट्रोल रिस्क क्या हो गई? मैंने कहा 25%। ये 25% को हमने नाम दिया क्या? Control risk. Got it sir. अब ऑडिटर के आने से पहले, ऑडिटर के आने से पहले क्या चांसेस हैं कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में मटेरियल मिसस्टेटमेंट होगी? सर 100 आइटम थे, उसमें से सिर्फ 10 मटेरियल मिसस्टेटमेंट रह गई है, यानी 10%। दूसरा तरीका ये कहते हैं इनहेरेंट रिस्क 40% थी, 75% ठीक हो गई, 25% रह गई, तो ये भी 10% ऑब्वियसली बात है मैच करेगा। अब हम क्या चाहते हैं, हम अपनी ऑडिट रिस्क को रिड्यूस करना चाहते हैं to an acceptably low level, तो हमने डिटेक्शन स्टार्ट करी। अब डिटेक्शन में भी कोई रिस्क आएगी? हाँ, क्योंकि इनहेरेंट लिमिटेशंस ऑफ ऑडिटिंग है तो कुछ ना कुछ तो बनी रह ही जाएगा। तो 10 में से भी ना हमने 8 तो ठीक कर दी, 2 रह गई। So what is the detection risk? 20%। अब ओवरऑल ऑडिट रिस्क बताओ सर। ओवरऑल ऑडिट रिस्क का मतलब है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का ऑडिट हो चुका और अभी भी मटेरियल मिसस्टेटमेंट है, यानी 100 में से अभी भी 2 मटेरियल मिसस्टेटमेंट रह गई है, यानी 2%। या दूसरा तरीका आप ये बोल सकते हो ऑडिटर के आने से पहले 10% थी, 10% में से उसने 80% तो ठीक कर दी, कितनी रह गई? 20%। सो 10% का 20% किया तो ये भी हो गया 2%। क्लियर है बॉस? क्लियर है सर। मैं आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं, फटाफट 2 मिनट लेके पूरा का पूरा ना आप ये नोट डाउन कर लो। This will bring give you a clarity for a longer term. Quickly take 2 minutes and note it down. जल्दी से सारे बच्चे एकदम फटाफट तरीके से।
Come on everyone, be fast. Control risk, inherent risk, detection risk सब ऑडिटर निकाल रहा है, कोई मैनेजमेंट ये सब रिस्क नहीं निकालती। Done with this part? आ जाओ जी, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। डन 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 डन, बढ़े आगे। Quickly give me a thumbs up, फिर हम बढ़ते हैं आगे, वरना तो तुम यही लिखते रहोगे। मजा आता है ना ऐसे लिखने में, हाँ हाँ हाँ, ओए होए होए होए, फील आ जाती है बढ़िया। चले बढ़े आगे, चलो रही है। धुम ताड़ा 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 ताड़ा, धुम ताला घेरा घेरा। मैं गंदे गंदे गाने गाऊंगा, जल्दी से अंदर बताओ। ओ हुजूर तेरा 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 सुरूर, तेरी यादें तन्हा रातें, डाना डाने, तेरा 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 सुरूर। अच्छा, ऑडिट रिस्क क्या है? कि हमारा ऑडिट गलत हो गया, यानी ओपिनियन गलत हो गया, यानी एक्सप्रेसिंग इनअप्रोप्रिएट ऑडिट ओपिनियन जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट में मटेरियल मिसस्टेटमेंट थी। It is a function. Sir function मतलब?
फंक्शन आपके फैमिली फंक्शन की बात नहीं कर रहे, फंक्शन मतलब it is a product. Sir product किसका? Of the risk of material misstatement and the detection risk, जो मैंने आपको अभी कैलकुलेशन में दिखाया। अब आपको ना थ्योरी बहुत आसान लगेगी जब मैंने आपको प्रैक्टिकली बता दिया। रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट क्या है? Risk financial statements are materially misstated prior to audit. यही बात मैंने आपको हिंदी में बताई। ऑडिटर के आने से पहले फाइनेंशियल स्टेटमेंट में मटेरियल मिसस्टेटमेंट है, उसी को हम क्या कहते हैं? उसी को हम कहते हैं रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट। इसमें दो कंपोनेंट आते हैं, दो component at the assertion level. अच्छा, असर्शन लेवल का मतलब होता है आपके जो बैलेंस शीट है और जो पीएनएल है और जो नोट्स टू अकाउंट्स है, उनमें ये दिक्कतें हैं। सर असर्शन लेवल मतलब इसको मैं प्यार से बोलता हूं A B C D. Sir what do you mean by A B C D? That is your account balance, यानी हम बोल सकते हैं बैलेंस शीट के जो आइटम्स हैं। क्लास ऑफ ट्रांजैक्शंस, सर ये क्या है? ये आपके पीएनएल वाले आइटम्स हैं। एंड आता है डी फॉर डिस्क्लोजर। सर ये जो डिस्क्लोजर्स हैं ये क्या है? ये आपके नोट्स टू अकाउंट्स हैं। तो अगर मेरे किसी बैलेंस शीट आइटम के मेरे को चेकिंग करनी है तो वो बैलेंस शीट आइटम में मुझे देखना पड़ेगा what is the risk of material misstatement, क्या चांसेस है कि डेटर्स में दिक्कत होगी, क्या चांसेस हैं कि मेरे रेवेन्यू में दिक्कत होगी पीएनएल में। तो ये आपने इस तरीके से ध्यान में रख के चलना है। तो account balance, balance sheet items, class of transaction, P and L items, disclosure, notes to accounts. तो ये कहता है आपको असर्शन लेवल पे, यानी हर बैलेंस शीट आइटम के लिए, हर पीएनएल आइटम के लिए रिस्क देखनी पड़ेगी कि क्या रिस्क है कि इसमें मटेरियल मिसस्टेटमेंट हो सकती है। So inherent risk is nothing, मैंने परसेंटेज टर्म्स में निकाली थी ना, तो आप इसको कह सकते हो प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी की जगह यहां पे they write susceptibility. What are the chances कि एक एबीसीडी में, एक एबीसीडी यानी किसी फाइनेंशियल स्टेटमेंट के आइटम में, ठीक है, ये जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का आइटम है इसमें मटेरियल मिसस्टेटमेंट है before considering the internal control. अभी हमने कंट्रोल्स कंसीडर किए थे क्या? क्या इनहेरेंट रिस्क के टाइम पे बाबू इधर देखो, क्या हमने इनहेरेंट रिस्क के टाइम पे कंट्रोल्स कंसीडर किए? नहीं। So before considering the control, what are the chances कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट आइटम में मटेरियल मिसस्टेटमेंट है? तो susceptibility of an assertion, assertion मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि कंप्लीटनेस को लेके मटेरियल मिसस्टेटमेंट हो सकती है, एग्जिस्टेंस को लेके मटेरियल मिसस्टेटमेंट हो सकती है। तो there are variety of assertion जो कि हम अगेन डिटेल में डिस्कस करेंगे इन एसए 315, ठीक है सर। तो ससेप्टिबिलिटी ऑफ एन असर्शन यानी प्रोबेबिलिटी कि एक एबीसीडी में मटेरियल मिसस्टेटमेंट है। Now that material misstatement can be a individual और a collective before considering any related control. अच्छा, कंट्रोल रिस्क क्या थी? कंट्रोल रिस्क है कि जो हमारे इंटरनल कंट्रोल्स है, जिनका काम क्या था, या तो वो मटेरियल मिसस्टेटमेंट को प्रिवेंट करे कि होने ही ना दे, अगर हो गई तो उसको डिटेक्ट करें, और डिटेक्ट करने के बाद उसको क्या करना चाहिए, करेक्ट करना चाहिए। तो जो इंटरनल कंट्रोल का काम है ना, प्रिवेंशन, डिटेक्शन एंड करेक्शन, वो नहीं करेगा। यानी it is a risk. Same line लिखेंगे that a misstatement could occur in an assertion about an ABCD. Simple सी बात है, किसी बैलेंस शीट पीएनएल आइटम में मटेरियल मिसस्टेटमेंट हो सकती है that will not be prevented, detected और corrected on a timely basis by the entity's internal control. क्या ये दोनों डेफिनेशंस क्लियर है? हाँ सर। इनहेरेंट रिस्क क्या थी? Susceptibility. Susceptibility of an assertion about ABCD. Susceptibility of an assertion about ABCD यानी किसी बैलेंस शीट पीएनएल या डिस्क्लोजर वाले आइटम में किसी असर्शन को लेके कोई दिक्कत हो सकती है। हो सकता है सारी चीजें कंप्लीट नहीं है, हो सकता है उनकी अमाउंट गलत है। So there could be any type of assertion. किसी भी असर्शन में अगर कोई दिक्कत है तो उसके चांसेस को क्या बोलते हैं? Inherent risk, before you consider the internal control. जब मैं बात करता हूं कंट्रोल रिस्क की, उसका क्या मतलब है? Risk that a misstatement again about an assertion, risk, risk that the misstatement that could occur in an assertion about a ABCD. What do you mean by ABCD? Account balance, class of transaction or disclosure that could be material individually or when aggregated will not be prevented, detected or corrected by the internal control. So you just need to have an understanding of this definition. CA final level पे वो कभी नहीं बोलेंगे कि आप ये definition हमको लिख के बताओ, but आपको understanding होना जरूरी है कि inherent risk क्या है, control risk क्या है। अच्छा एक बात बताओ, क्या इनहेरेंट रिस्क को आप चेंज कर सकते हो? मैंने कहा नहीं, इनहेरेंट रिस्क हमेशा फिक्स्ड रहती है। क्या मैं कंट्रोल रिस्क को चेंज कर सकता हूं? Answer is yes. अच्छा एक बात बताओ, अगर मेरे कंट्रोल्स को मैं ज्यादा इफेक्टिव बना दूं, क्या कंट्रोल रिस्क ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी? फटाफट बताओ। मैं अगर अपने कंट्रोल्स को इफेक्टिव बना दूं, कंट्रोल रिस्क ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी? बताना जरा। सर कंट्रोल रिस्क नीचे जाएगी। अच्छा एक बात बताओ, मैं बोलता हूं एक एंटिटी में कंट्रोल्स आर डेफिशिएंट, मैं बोलता हूं एक एंटिटी में controls are deficient, that means the control risk is higher. But as a auditor am I concerned about control risk? The answer is no. I am concerned about the risk of material misstatement. So automatically risk of material misstatement क्या होती है? Inherent risk into control risk. तो रोमम भी क्या हो जाएगी? ज्यादा हो जाएगी। अब दिल पे हाथ रख के बताना, अब दिल पे हाथ रख के बताना, अगर रोमम ज्यादा है, ठीक है, एंड आप ऑडिट रिस्क को रिड्यूस करना चाहते हो, तो डिटेक्शन रिस्क कितनी चलेगी, ज्यादा या कम?
Audit risk is a multiplication of ROMM and detection risk. Yes sir. And मुझे ऑडिट रिस्क रिड्यूस करनी है to an acceptably low level ताकि मैं अपना ओपिनियन दे सकूं। तो अगर रोमम ज्यादा है तो डिटेक्शन रिस्क का क्या करें, इसको भी बढ़ा दें या इसको कम करना पड़ेगा? बताना जरा। कम करना पड़ेगा, शाबाश। अब अगर हमको इसको कम करना है तो इसको कम करने के लिए तुम क्या करोगे? सर हमें टेस्टिंग ज्यादा करनी पड़ेगी। कम ऑन, हमें टेस्टिंग ज्यादा करनी पड़ेगी। तो याद है मैंने क्लास के स्टार्टिंग में आपसे क्वेश्चन पूछा था। सर क्या क्वेश्चन पूछा था? इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, तुमको बुला रहा हूं। मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि जब भी मैं सफिशिएंसी देखता हूं, क्वांटिटी देखता हूं, अगर रोमम ज्यादा है, तुम लोगों ने सीधा सीधा बोला क्वांटिटी ज्यादा ले। क्या तुमको रीजन समझ आया क्वांटिटी तुम ज्यादा क्यों ले रहे हो? इनडायरेक्टली आप सब पता है क्या कह रहे थे, हमें अपनी डिटेक्शन रिस्क को कम करना है। डिटेक्शन रिस्क को कम करने के लिए टेस्टिंग ज्यादा करेंगे, ऑडिट एविडेंस ज्यादा इकट्ठा करेंगे। क्या आपको थॉट प्रोसेस क्लियर हुआ इस चीज को लेके? फील आई तो बताना, वरना छोड़ दो भाई, फिर कोई फायदा ही नहीं है। फील आए तो बताना, जल्दी से बताओ। मैंने तुमको क्वांटिटी में पूछा, मैंने कहा था तुम कॉमन सेंस से आंसर दो, मैं तुमको आगे बता दूंगा। अब मैंने आगे बता दिया तो तुमने पहले ही सही जवाब दे दिया था, बट तुमको ना ये नहीं पता था कि तुम्हारे माइंड ने क्या चीज को कैसे लिंक करके किया। That is the reason behind it. हम अपनी ऑडिट रिस्क को कम करना चाहते हैं, तो जब एक ज्यादा है दूसरा ऑटोमेटिकली कम होना चाहिए। जब वो कम होगा तभी हमारा काम बनेगा। फील आ गई सर, फील आ गई। Clap for yourself, clap for yourself. सारे बच्चे अपने लिए तालियां बजा दो भाई साहब। आ गया मजा? Yes sir. So that is what it is written here. Next point ये कहता है कि जो रिस्क है this can exist at two levels. Sir ये दो लेवल क्या होते हैं? एक तो ये जो रिस्क है ये पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में फैली हुई है, that means it is affecting many assertion. याद है इंटर में आप एक कॉन्सेप्ट पढ़ के आते थे कि ये जो मटेरियल मिसस्टेटमेंट है ये परवेसिव है या नहीं। तो जब कोई चीज परवेसिव होती है ना, मतलब वो पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट को अफेक्ट कर रही है। या फिर आप कह दो असर्शन लेवल। असर्शन लेवल का क्या मतलब है? किसी इंडिविजुअल बैलेंस शीट आइटम को, किसी इंडिविजुअल पीएनएल आइटम को, किसी इंडिविजुअल नोट्स टू अकाउंट्स को। तो जब ये इंडिविजुअल आइटम्स को अफेक्ट करे तो हम बोलते हैं असर्शन लेवल। अगर पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट को अफेक्ट करे तो financial statement level. Is this understanding clear? Yes sir. हम ये असर्शन लेवल पे रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट क्यों देखते हैं? सो that हमको पता चले कि हमको कितने ऑडिट प्रोसीजर्स करने हैं। फर्दर ऑडिट प्रोसीजर्स का मतलब होता है टेस्टिंग, बट इसकी भी मैं आपको क्लैरिटी और ज्यादा डिटेल में दूंगा इन द कमिंग क्लासेस। ठीक है सर।
ये बात समझ आ गई। डिटेक्शन रिस्क मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। रिस्क कि जो ऑडिटर प्रोसीजर्स कर रहा है उससे वो मिसस्टेटमेंट डिटेक्ट नहीं कर पाएगा, ठीक है। And that's all for detection risk. समझ गए? समझ गए सर। अब बताओ सर आप हमको अब नेक्स्ट चीज क्या पढ़ाने वाले हो? मैंने कहा मैं तुमको कुछ नहीं पढ़ाने वाला, जो हमने स्टार्ट किया था ना उसको कंप्लीट कर लेते हैं। यानी we were discussing about the overall objective of auditor. पानी के दो घूंट लगाओ, now we are going to wrap up the class, ठीक है। प्लेन उड़ चुका है और बस अब हमको लैंडिंग करनी है। लैंडिंग करने के लिए I need your good attention so that एकदम बढ़िया मजा आ जाए, ठीक है। जल्दी से पानी के दो दो घूंट लगाएंगे and we will wrap up today's class. आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। समेटेंगे अब चीजों को, अब चीजों को समेटेंगे ताकि आपको समझ आ जाए कि हमने आज किया तो किया क्या। आ जाओ फटाफट। आ गए, आ गए सर। सबसे पहले जब मैंने कहा हम ऑडिट करेंगे तो ऐसे कौन सा था सर? ऐसे 200। ये तो सर याद ही नहीं हुआ कि 200 कैसे याद रहेगा। मैंने कहा बहुत सिंपल है, ये जीरो जीरो नहीं, ये ओ ओ है। ओ ओ ओ ओ का क्या मतलब था? Overall objective of independent auditor. अब सर ये इंडिपेंडेंट कैसे होता है ये आपको मैं प्रोफेशनल एथिक्स में सिखाऊंगा, एकदम डिटेल में बताऊंगा, तो उसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। हमारा ऑडिटर बस ये याद रखना कैसा हो, independent auditor. So overall objective of independent auditor उया, एंड ये ओवरऑल ऑब्जेक्टिव अचीव कैसे होगा? When you conduct your audit in accordance with standards on auditing. इसको हम प्यार से बोलते हैं कासा। तो इसको हम दोनों को साथ में क्लब करते हैं तो क्या बन जाता है? उया कासा। Overall objective of independent auditor and conduct of audit in accordance with standard on auditing. आपको ये समझ आ गया ओ ओ से स्टार्ट क्यों करना है, क्योंकि यहां पे भी इन्होंने ओ ओ ही लिख रखे हैं। ओवरऑल ऑब्जेक्टिव, ओवरऑल ऑब्जेक्टिव किसका? ऑडिटर नहीं, इंडिपेंडेंट ऑडिटर। अच्छा ओवरऑल ऑब्जेक्टिव क्या है? हमको संतुष्टि चाहिए, हमको चाहिए रीजनेबल अश्योरेंस, हम एब्सोल्यूट नहीं ले सकते। क्यों reasonable assurance? Because of inherent limitations of auditing. Reasonable assurance मिलती कैसे? जल्दी से बोलो। सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस से। Very good. सफिशिएंसी का क्या मतलब था? क्वांटिटी। अप्रोप्रिएटनेस का क्या मतलब था? क्वालिटी। क्वांटिटी किन चीजों पे डिपेंड करती है? सर दो चीजें थी, याद नहीं आ रही, मैंने कहा ध्यान से सोचो। एक चीज क्वांटिटी को बढ़ाती है, एक क्वांटिटी को कम करती है। रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट ज्यादा है तो क्वांटिटी ज्यादा लगेगी, और क्वालिटी ज्यादा है तो क्वांटिटी कम लगेगी। जो अप्रोप्रिएटनेस है उसका क्या मतलब था? क्वालिटी। इसका मतलब क्या था? रेल रेल। रेल रेल का क्या मतलब था? Relevance and reliability.
These things are already there in your notes. ठीक है, रीजनेबल एश्योरेंस किस चीज को लेके चाहिए? That the financial statement as a whole are free from misstatement. नहीं sir, material misstatement, and this can be due to fraud और एरर। एक बार रीजनेबल एश्योरेंस मिल गई तो फिर आप क्या एक्सप्रेस करोगे? सर हम ओपिनियन एक्सप्रेस करेंगे। ओपिनियन किस चीज को लेके? अच्छा एक बात बताओ, जब मैंने आपको बोला कि जो आपकी आंसर शीट है, जो आपकी आंसर शीट है उसमें गलती नहीं है, यानी आंसर शीट मार्किंग स्कीम के हिसाब से बनी है। इधर देखो, मैं आपसे एक बहुत नॉर्मल सवाल पूछूँगा, कोई रट्टा नहीं लगाएगा, बस दिमाग लगाएँगे। मैंने आपको बोला बच्चे की आंसर शीट सही है, यानी उसमें गलती नहीं है। अगर मैं बोलता हूँ गलती नहीं है, can I say in English that the answer sheet has been prepared in all material respects as per the marking scheme? Yes sir. तो इफ आई एम सेइंग कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में मटेरियल मिसस्टेटमेंट नहीं है, तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट की मार्किंग स्कीम क्या थी? एप्लीकेबल एफआरएफ। तो अगर मैंने बोला there is no material misstatement in the financial statement, that means in other words I can give an opinion that the financial statements have been prepared in all material respects as per the applicable FRF. So next part यही है, जब आपने बोला मटेरियल मिसस्टेटमेंट नहीं है तो आप इन अदर वर्ड्स क्या कह सकते हो? That the financial statements are prepared in all material respects as per the applicable FRF. आपने खुद बोला ना डिफरेंस नहीं है, हाँ सर डिफरेंस नहीं है, तो बोल दो ना फिर उसी हिसाब से बने हैं, शर्माते क्यों हो? अच्छा ये ओपिनियन मैं जेब में डाल के घर ले जाऊँ? नहीं सर, इसको रिपोर्ट करना पड़ेगा। सो ओपिनियन को क्या करेंगे? रिपोर्ट करेंगे। ये जो मैं भी अपने इसमें डायग्राम बना रहा हूँ ना, ये आपने भी बना के चलने हैं ताकि आपके माइंड में मैपिंग हो सके। Report on the financial statement and communicate as per the standards on auditing. Is this part clear? Yes sir. ये जो नोट है अभी इसको आप इग्नोर कर सकते हो, हमने इसके बारे में कोई डिस्कशन नहीं करी। एप्लीकेबल एफआरएफ क्या होता है? बहुत छोटी सी डेफिनेशन है। This is a FRF which is adopted by the management, जिसको वो यूज करके फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएँगे, plus it should be acceptable. Acceptable का मतलब मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, कोई लिस्टेड एंटिटी है तो उसके लिए इंड एएस एक्सेप्टेबल है, कोई अनलिस्टेड एंटिटी है तो उसके लिए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एक्सेप्टेबल है। So it should be adopted and acceptable. अब दो तरह के फ्रेमवर्क होते हैं, ये आपने इंटर में भी पढ़ा होगा, just take an understanding from me, आप खुद ही बता देना, चलो ठीक है, आप खुद बताना कौन सा फ्रेमवर्क होगा, मैं आपको ना <laughs> वो बताता हूँ एग्जाम्पल के तौर पे, just give me a minute. एक फ्रेमवर्क है जो कहता है कि आपको कंप्लायंस तो करनी है, आपको कंप्लायंस तो करनी है, यानी जो आपका स्केड्यूल 3 वगैरह कहते हैं वो सब तो आपने फॉलो करना ही है। साथ ही साथ अगर आपको लगे फेयर प्रेजेंटेशन के लिए आप एडिशनल डिस्क्लोजर्स भी दे सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। प्लस इन एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंस, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, बस we are about to wrap up. In exceptional circumstance.
You can also depart from the FRF. Sir depart from the FRF means आप कुछ चीजें इग्नोर भी करके चल सकते हो for the fair presentation, but ये depart from the FRF this will happen only in exceptional circumstance. जल्दी से बताओ ये कौन सा एफआरएफ होगा, फेयर प्रेजेंटेशन या कंप्लायंस वाला? फटाफट बताओ कौन सा एफआरएफ होगा जो कहता है कंप्लायंस तो कर लेना बट अगर जरूरत पड़े तो कुछ एडिशनल भी डाल देना और एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंसेस में कुछ माइनस भी कर देना। Which FRF do you think will give this liberty? Sir obvious सी बात है कंप्लायंस तो नहीं होगा, क्योंकि कंप्लायंस कहते हैं गधे की तरह काम करना है, जैसा एफआरएफ करे वैसे ही करना है। ये फेयर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्क है जो कहता है आप कंप्लायंस तो करो, साथ ही साथ कुछ एडिशनल भी कर सकते हो और कुछ माइनस भी कर सकते हो। So this is what which is given in your book also. Fair presentation framework कहता है कंप्लायंस तो करेंगे, साथ ही साथ फेयर प्रेजेंटेशन अचीव करने के लिए you can give additional disclosures and in extremely rare circumstances you can also depart from the requirement. तो आप प्लस माइनस करके चल सकते हो। कंप्लायंस फ्रेमवर्क क्या कहता है, गधे की तरह काम करो, यानी आप कंप्लायंस करो बट प्लस माइनस करने की जरूरत नहीं है, प्लस माइनस करने की जरूरत नहीं है। It does not contain the acknowledgements in 1 and 2 above. आप कुछ एडिशनल या सब्सट्रैक्शन नहीं करेंगे। फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होता है ये आपको ऑलरेडी पता है, बैलेंस शीट और पीएनएल। बैलेंस शीट का क्या मतलब है, एंटिटी के इकोनॉमिक रिसोर्सेज एंड ऑब्लिगेशंस, इसको आप कह सकते हो एंटिटी के एसेट्स और एंटिटी की liabilities at a point in time. Changes there इनका क्या मतलब है, आपके पीएनएल की बात हो रही है। So this is nothing but a structured representation of the historical financial information की पिछले साल क्या हुआ। All right, that's all for today. I think आज के लिए इतना काफी है। हमने आज क्या-क्या पढ़ा एक बार ध्यान से समझना, जो आपको रिवाइज करके आना है। मैं टॉपिक्स मार्क करा रहा हूं। हाँ जी मित्रों, तो आज हमने क्या-क्या पढ़ा? सर कुछ नहीं पढ़ा, सिर्फ हमने इंटर की एक फास्टर रिवीजन करी है, दैट्स इट, जिसको आप कह सकते हो इंटर मास्टर क्लास। हमने आज सबसे पहले एसए 200 का नाम समझा, उसके बाद हमने समझा कि हमारा ओवरऑल ऑब्जेक्टिव क्या है, रीजनेबल एश्योरेंस लेना। एक बार रीजनेबल एश्योरेंस मिल जाता है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट मटेरियल स्टेटमेंट नहीं है तो हम अपना ओपिनियन दे पाएंगे, ओपिनियन के लिए हम रिपोर्ट करके चलते हैं। फिर आपने बस इस पहले वर्ड को पकड़ना है, आपका पूरा फ्लो बन जाएगा ऐसे का। रीजनेबल एश्योरेंस का क्या मतलब होता है वो टॉपिक आप रिवाइज करेंगे। हम रीजनेबल एश्योरेंस क्यों ले रहे हैं, एब्सोल्यूट क्यों नहीं, इनहेरेंट लिमिटेशंस ऑफ ऑडिटिंग पढ़ लेना। इनहेरेंट लिमिटेशन से लड़ने के लिए क्या हथियार है, प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म। प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म के जस्ट नीचे क्या पढ़ा, प्रोफेशनल जजमेंट। बस आपने इन्हीं टॉपिक्स को रिवाइज करके आना है, that's it. I hope you enjoyed the session. यूं ही खुशी खुशी मन लगा के पढ़ते रहो, क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। Have an awesome day ahead. हमें राही ऑडिट के फिर मिलेंगे चलते चलते।